बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूवर्स, आज हम आपसे कोई रेसिपी शेयर नहीं करेंगे, बस एक तरीका शेयर करेंगे जिसकी मदद से आप अच्छे तरीके से अंडे उबाल भी पाएंगे और इनको छील भी पाएंगे। बाज़ का बहुत ज़्यादा दुश्वारी होती है कि अंडे उबालते हुए जर्दी एक साइड पे चली जाती है और इसकी सफ़ेदी एक साइड पे हो जाती है, और दूसरी तरफ जब बॉयल करने के बाद हम इनको छीलते हैं तो आधा अंडा तो हमारा छिलकों के साथ ही निकल जाता है, यानी कि अंडा देखने में भी बुरा लगता है, छीलने में भी हमें दुश्वारी होती है, बाज़ का अंडा छीला भी सही नहीं जाता और टाइम भी लगता है। तो इन सारी ही बातों को आज हमने फेस करना है, इन सारी ही बातों को कवर करना है, इन सारे ही मसाइल को हमने हल करना है। कहने को तो ये बहुत ही छोटा सा और आम सा तरीका है, लेकिन इसके लिए भी ट्रिक्स की ज़रूरत होती है, इसके लिए भी हमें टिप्स की ज़रूरत होती है। तो इन सारे ही ट्रिक्स एंड टिप्स को इंशाल्लाह मैं आज आपसे शेयर करूंगी। अंडों को कैसे बॉयल करना है, इनको कैसे छीलना है, चलिए देख लेते हैं। जितने अंडे आपको बॉयल करने हैं उतने अंडे आप ले लीजिएगा। याद रहे व्यूअर्स, पहले अंडों को आपने अच्छे तरीके से धो के खुश्क कर लेना है, क्योंकि गंदे से होते हैं, इनकी सफाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए व्यूअर्स, अब एक पैन ले लेते हैं। यहाँ पर मैं चार अंडे बॉयल करने जा रही हूँ। तो इन चारों ही अंडों को बहुत ही एहतियात के साथ हम शामिल कर देंगे पैन के अंदर, ताकि ये अंडे टूटने ना पाए, क्योंकि अंडे टूट गए तो सारा ही इसका मटेरियल अंदर से बाहर को निकल आएगा। तो चार अंडे हमने इसके अंदर शामिल कर दिए हैं। अब बारी आई है पानी डालने की। बहुत ही इंपॉर्टेंट जो काम हम नहीं करते हैं, थोड़ा सा पानी डाल के हम अंडों को बॉयल कर लेते हैं, जिसका नतीजा ये निकलता है कि अंडे एक साइड पे हो जाते हैं, यानी कि जर्दी एक साइड पे हो जाती है और सारी सफ़ेदी एक साइड पे हो जाती है। इसलिए पानी यहाँ पे ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे। इतना पानी आपने डालना है कि अंडे अच्छे तरीके से इसके अंदर डूब सकें और कम अज़ कम एक इंच पानी अंडों के ऊपर ही रहना चाहिए। तो चलिए बस अब थोड़ा सा नमक शामिल करेंगे। नमक शामिल इसलिए किया जाता है ताकि छिलके आसानी से सेपरेट हो सकें। दूसरी तरफ हमने चूल्हा हाई फ्लेम पे कर दिया है और इसके ऊपर रख देते हैं पैन और इसको कवर करके बॉयल कर लेते हैं। पाँच मिनट बाद मैं इसकी कंडीशन दिखाऊंगी। हमें इसको तकरीबन दस मिनट के लिए बॉयल करना है। ये देखें व्यूअर्स, पाँच मिनट गुजर चुके हैं और अंडे कितने अच्छे से बॉयल हो रहे हैं, बिल्कुल सेपरेट हैं। और इसी तरह अच्छे तरीके से बॉयल होंगे ना तो जो सारी ही मसाइल हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। पाँच मिनट के लिए हम इसको दोबारा से कवर करके पका लेंगे। तो यहाँ पे पूरे दस मिनट गुजर चुके हैं और हार्ड बॉयल अंडे हमने तैयार कर लिए हैं। इसका पानी हमने सेपरेट कर लेना है और अंडों को अलग कर लेना है। अब इसके छिलने के दो से तीन तरीके मैं आपसे शेयर करूंगी, जो आपको आसान लगे आप उस तरीके से इन अंडों को बहुत ही आसानी के साथ छील सकते हैं। इसका गर्म पानी हम निकाल लेंगे और छीलते वक्त भी हमें ये ख्याल रखना होगा कि अंडे हमारे गर्म ही रहें, ठंडे ना हो जाएं, क्योंकि गर्मा गर्म अंडे खाने का अपना ही मज़ा है। थोड़ा सा पानी हमने इन अंडों के अंदर शामिल करना है, ज़्यादा पानी शामिल नहीं कर लेना ताकि ये अंडे हमारे ठंडे ना हो जाएं। थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे, इसके ऊपर कवर देंगे और इसी पैन के अंदर हमने अंडों को अच्छे तरीके से शेक कर लेना है। इस तरीके से भी आप छिलके बहुत आसानी से उतार सकते हैं।
तो चलिए बस ये तो हो चुका एक तरीका। अब हमने क्या करना है, दूसरा तरीका आपसे शेयर करना है। एक गिलास ले लें, इसके अंदर अंडा डाल दें और इसको हल्का सा शेक कर लें। दो से तीन मरतबा इसको हिलाएंगे तो ये बिल्कुल इसके छिलके नरम से हो जाएंगे। गिलास की जगह पे आप चाहें तो आप मग भी ले सकते हैं, मग के अंदर भी इस अंडों को डाल के तो एक एक करके इतना शेक कर लेंगे। तो ये देखिए अब मैं आपको इसको बहुत ही आसानी के साथ छिलके भी उतार के दिखाती हूँ। ना तो अंडा टूट रहा है, ना छिलके के साथ अंडा हमारा ज़ाया हो रहा है। ये देखिए कितने आसानी के साथ छिलके उतरते जा रहे हैं। तो ये देखिए बस कितना साफ़ सुथरा सा और मज़ेदार सा अंडा तैयार हो चुका है। इसको रखते हैं एक प्लेट के अंदर। और अब मैं आपसे तीसरा तरीका शेयर करती हूँ, यानी कि पैन के अंदर भी आप इसको शेक कर सकते हैं, किसी गिलास के अंदर भी शेक करके इसके छिलकों को नरम किया जा सकता है, लेकिन शर्त यह है कि अंडे फिर भी गर्म ही रहेंगे, ठंडे बिल्कुल भी नहीं होंगे। और तीसरा तरीका ये है कि अंडा निकालें, इसको हल्का सा शेल्फ पे मारने के बाद हाथों की मदद से, जैसे मैंने मैश किया है ना, हल्का सा मैश कर लें। और ये देखें कितनी आसानी के साथ ये छिलका उतर रहा है, बहुत ही जल्दी उतर गया है। बाज़ का अंडे के छिलके उतारने में भी बहुत ज़्यादा वक्त लगता है और जैसे मैंने आपको बताया कि बिल्कुल साफ़ सुथरे अंडे नहीं तैयार होते, छिलके के साथ साथ अंडा भी उतरना शुरू हो जाता है। तो इन सारे ही मसाइल से छुटकारा हासिल होने वाला है अगर आप मेरे इन सारे ही तरीक़ों में से कोई एक तरीका भी जो आपको आसान लगे अपनाएंगे तो। ये देखिए व्यूअर्स, एक और अंडा मैंने आपको छील के दिखा दिया, कितना इजीली और बहुत ही आसानी के साथ इनके छिलके सेपरेट हो गए हैं। तो उम्मीद है व्यूअर्स आपको मेरे ये सारे ही तरीके पसंद आए होंगे। जिस तरीके से भी आप अंडा छीलना चाहते हैं आप आसानी से और बहुत ही जल्दी और बहुत ही गर्मा गर्म अंडे छील सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि आपको मेरे ये तरीके कैसे लगे। तो चलिए बस ये अंडे तो हमने बॉईल कर लिए हैं। अब अंदर से भी मैं आपको दिखाती हूँ इसकी लुक कि कितने अच्छे से ये हार्ड बॉयल हो चुके हैं। कोई भी आप कटर ले लें, कटर नहीं है तो आप छुरी की मदद से भी इनको कट कर सकते हैं। तो ये देखिए बस कितने अच्छे से हमारे अंडे बॉयल हो चुके हैं। जर्दी बिल्कुल भी सेपरेट नहीं हुई है, बिल्कुल ही दरमियान में रही है। ये देखिए इस अंडे को मैं प्लेट में डाल के आपको दिखाती हूँ कि इसकी जर्दी कितने अच्छे तरीके से दरमियान में ही रही है, कितने मज़े का और कितना अच्छे तरीके से अंडा बॉयल हो चुका है। तो व्यूअर्स ये तरीका अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो सर्दी का मौसम है, बेशुमार फ़ायदों वाला अंडा ज़रूर खाइएगा, ज़रूर बनाइएगा और इन्हीं तरीक़ों के साथ बॉयल कीजिएगा तो इंशाल्लाह आपको किसी भी किस्म की कोई दुश्वारी नहीं होगी। तो चलिए वह जल्दी से जाइए, गर्मा गर्म अंडे बनाइए, ख़ुद भी खाइए, बच्चों को दीजिए और खूब इंजॉय कीजिए। इसके साथ ही व्यूअर्स इजाज़त चाहती हूँ, फिर हाजिर होंगी इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।